जय हैं नमस्कार दोस्तों मैं विरार चोदरी श्वाइद करते हैं आपके अपने यूटूब चैनल पर दोस्तों आज का यह वीडियो इस पेसलिए आप सभी के लिए बहुत शांदार गुड्नियूज के साथ है बहुत अच्छी वेकेंसी CISF में आपके लिए आईए तो जि 1150 पोश्ट के वेकेंस यह जो की कॉंस्टेबल फायरपद के पर है तो आप सभी जितने भी बच्चे जो ऐसे जीडि से निरास है वो इसकी तैयारी कर सकते हैं खास बात यह है कि इसका और ऐसे जीडिका सेलिए बिल्कुल शेम प्रू शेम है कुछ भी अलग नहीं देखे फोरम बना क्या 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 इसके क्राइटेरिया है पूरी डीटेल अब हम देखें घ्याद चे लेकिए ओनलाइन मोड में यह एकजाम होगर ओनलाइन मोड चेह आप एप्लिकेशन इसके फोरम बढ़ सकते हैं लाट दो अब इसके जो अब मेडिकल पॉइंट क्या उन्हें सारे पॉइंट दीवें लेकिन खास-कास पॉइंट जो मुख्य रूप से है वो क्या-क्या है चलिए उसमें तर्चा करते हैं देखिए पेस्केल इसका थार्ड लेवल का है लेवल थार्ड यानि 21,600 जो कॉंस्टेबल जीडी का होता है उससे लेकर कॉंस्टी जीडी का होत दिवाइड की हुई कि किस-किस केटेगरी की कितनी-कितनी पोस्ट है आप आसानी से देख सकते हैं अगर आपको इसको पूरी पीडियाप चाहिए तो आप कमांडो केडमी का तो टेलिग्राम ग्रूप है तो उस पे आप जोईन कर लिजिए और वहां पर आप जुर तो वहां मेंने ये पीडियाप डाल दिया वहां से आप देख लीजिए ठीक है चलिए आगे बात करते हैं इसका तो इलिजिबिटी क्रियाट एरिया है वो क्या-क्या देखिए सबसे खास बात कि जिनको आरेक्शन भी दिया गया है सब कुछ चीज़ें इसमें मेंसर की गई है जितने बच्चें उनको एक चीज़ और बता दू हां उससे पहले कि सेम टू सेम जो हाइट क्रियटेरिया है वो टोटल एप्लिकेशन ओनलाइन होगा यह आप सभी को पता सो रुपे का चार्ज है यह देखिए इसका एक सो बीस मिनट का पेपर होगा जिसे पचीश नमर की रिजिनिंग आएगी पचीश नमर का जिके अब देखिए इसकी अगर बात करें कि कौन को इसको एप्लाइ कर पाएगा यहां पर कुछ इस्पेसल छूट दी जाती है जिन के टेग्रीज में वो रिलेशन वाड़े दिखाए गए है ठीक है जो इसकी परक्रिया होगी एक्जाम होगा उसके बाद में यह परक्रिया ऐसे जिन्दी की तरह फिजिकल होगा और उसके बाद मेडिक लिए देखिए पे ओनलाइन फीस सो रुपे है ज्यादा फीस भी नहीं है आप सभी एपलाई करिए मस्ट भी चलिए अब देखते हैं जितने भी बच्चे हैं जिए मैं आपको बताता हूँ इसका पूरा का पूरा सिस्टम देखिए eligibility criteria क्या है education 12th pass होनी चाहिए कौन सी पास होनी चाहिए 12th pass होनी चाहिए खास बात यह है 12th में आपके science subject होना चाहिए science होना चाहिए science bio हो चाहिए science में तो के बल वही लोग इसको form को बठते हैं जिरनके science subject है क्यों लिखावा है वित साइंस सब्जेक्ट, यह नि आपके 12th पास और चाहिए, वित साइंस सब्जेक्ट, यह नि चाहिए साइंस बायो है, चाहिए आपके चाहिए में आते हैं, आप दोनों इसको एपलाई कर रखते हैं, और वही बच्चे एपलाई, आपके 12th पास साल की चूट दी गई है, यह नि तो एज रिलेशन हैं और पूरा पूरा दिया गया है, हाइट क्राइट अरिया में सेस्ट, ओविसी के लिए सेम चूटे दी गई है, तो इसमें भी दी गई है, तो इतने बच्चे इसमें इलिजिबल हैं, वो जल्दी से फरम पर दीजिए, वो जिनको किसी हो सक है, कमेंड बॉक्स में लिख दीजिए लाड लो, जहिद, जभार,